नमस्कार, मेरा नाम Sudhakar Dwivedi, आपका मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे कि Mechanic से काम कराना बेहतर है या जो हम थोड़ा बहुत यूट्यूब पे देखते हैं वो बेहतर है। एक्चुअल में ये मुझे क्वेश्चन कैसे दिमाग में आया, तो अभी मैं लाइव कर रहा था बुधवार को, तो उन्होंने बोला कि मुझे अपनी गाड़ी खोलने में डर लगता है। तो आज हम इन्हीं दोनों का डिफरेंस लेंगे और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि आपको कब अपने गाड़ी को खोलना चाहिए, कब नहीं खोलना चाहिए और Mechanic से कब खुलवाना चाहिए। या छोटे-मोटे जो आप काम करते हैं ना यूट्यूब, ज़्यादातर क्या होता है कि यूट्यूब पे हम देखते हैं और इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि हमें ये लगता है कि नहीं ये तो हम कर सकते हैं, ये आराम से कर सकते हैं। सबसे पहले Mechanic से खुलवाना बेहतर रहता है कि या खुद ही खोल लें तो ज़्यादा बेहतर रहता है। देखिए इसमें एक कंडीशन है, अगर आपको कॉन्फिडेंस है तो आप खुद ही खोल लें। अगर आपको ये लगता है कि नहीं मैं कहीं नुकसान तो नहीं कर दूंगा ना, तो कृपया Mechanic से खुलवाएं। दूसरी बात, अगर आप अभी काम कर रहे हैं अपनी गाड़ी पे और आपकी ये गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है, फोर व्हीलर है, पहली बार आप काम कर रहे हैं, तो मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा, प्लीज़ अगर आपके पास टू व्हीलर हो कोई सी भी, बी एस थ्री हो तो बहुत बेहतर है, क्योंकि उसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स फंक्शन नहीं आते थे। बी एस फोर भी है तो चल जाएगा, बी एस सिक्स तो आपकी न्यू होगी। कोशिश करिएगा कि आपके घर में जो टू व्हीलर हैं जिनमें बारह वोल्ट की बैटरी का यूज होता है, इलेक्ट्रिक से रिलेटेड जो काम करना है, तो पहले एक बार आप उसमें थोड़ा सा काम करिए। काम करने के बाद फिर आप इस पे आइए, उस पे भी काम दो तीन बार कीजिए। तीसरी बात, हम लोग क्या होता है ना कि अगर हम कोई चीज़ को खोल देते हैं ना एक बार और हमसे गलती से बन जाती पहली बार, तो हमारे में ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है, अरे अब तो हम सब खोल लेंगे। ऐसा नहीं करिएगा। मेरे साथ भी होता था कि एक बार मैंने एक चीज़ खोल ली थी टू व्हीलर की, आज से दस साल पहले, जब मेरी एज करीब अठारह उन्नीस साल की थी, तो मैं उसे रेगुलर खोलने लगा। ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि अगर आप प्लास्टिक के सामान, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं या तो प्लास्टिक मिलेगा या कहीं ना कहीं लोहा मिलेगा, तो या तो उसमें नट बोल्ट जुड़े होंगे या उनके क्लिप्स होंगे, वो अच्छे से फिट रहते हैं। उनको आप जितना बार निकालेंगे ना, आप चाहे कितनी सावधानी से निकालें, उसमें हल्की सी रगड़ लगेगी, उसमें रगड़ लगेगी कि हल्का हल्का वो कटने छिलने लगेगा। इवन कभी-कभी इतना टाइट हो जाता है कि आप कॉन्फिडेंस में निकालते समय उसे तोड़ भी देते हैं। कभी भी गाड़ी को आपको खोलते वक्त अपने दिमाग में ईगो नहीं लाना है, ईगो यानी घमंड, कि ये मेरे से खुल क्यों नहीं रहा है, मैं इसे खोल के रहूंगा, चाहे जो हो जाए मैं इसे खोल के रहूंगा। ऐसा नहीं करना, नहीं तो आप गाड़ी का नुकसान कर बैठे। तो अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप फिर उसे वहीं पे छोड़ दें प्लीज।
ये जनरली 18, 17, 20, 21, 25 साल के लोगों में ज़्यादातर होता है, क्योंकि उनमें अच्छा खासा खून उबलता रहता है, या फिर जिनके साथ एक्सपीरियंस नहीं हुआ रहता है। क्योंकि मैं बहुत छोटे से ही ये सब करता रहता था, थोड़ा बहुत इधर उधर, तो इसलिए मेरे को हल्का फुल्का नॉलेज है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा मैकेनिकल काम के लिए। मैकेनिकल काम में अगर आप देखा जाए तो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं कोई भी वीडियो, समझिएगा बात को, आपकी भी भावना सही है और जो यूट्यूबर हैं उनकी भी भावनाओं को समझिए। अगर वो एक वीडियो बनाने के लिए अगर वो डेढ़ घंटे का डाल देंगे तो आप में से चांसेस है कि सौ में से सिर्फ एक या दो व्यक्ति देखें, बात समझिएगा। लेकिन उस एक से डेढ़ घंटे के वीडियो में मैं गारंटी देता हूं कि वो बंदा आपको सब कुछ समझा सकता है, पर वो चूंकि आप देखेंगे नहीं, तो उन अब उन्होंने मेहनत की है तो उन्हें ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, और जब वो वीडियो बनाएंगे तो वो उनका उनकी ये इच्छा रहती है कि नहीं ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और ज़्यादा टाइम तक देखें। यूट्यूब में एक फंक्शन है कि अगर जि-, जो वीडियो जितना ज़्यादा देखेगा ना वो उतना लोगों को स्प्रेड होगा, और जिसको जितना कम देखेंगे वो उतना कम लोगों के लिए जाएगा। इवन ऐसा भी होता है कि सब्सक्राइबर तक पे भी यूट्यूब वो वीडियो को प्रमोट नहीं करता, तो वो छोटी वीडियो बनाएंगे, छोटी वीडियो बनाएंगे तो आपको थोड़ी ना थोड़ी कहीं ना कहीं मिस हो जाएगा। इसीलिए अगर आप कोई बड़ा सा काम कर रहे हैं, अगर आपको करना है, आप थोड़ा टेक्निकल हैं, सबसे पहली बात आपको हल्का सा टेक्निकल होना चाहिए। अगर आपने कभी भी अपने घर का बल्ब तक नहीं बदला है ना, तो फिर आप इस काम को छोड़ दीजिए, या फिर आप उसको सीखिए, उसे समझिए, फिर कीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देखने से आप उसको खोल लेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, और यूट्यूब वीडियो को देखने के बाद आप उसको नहीं बना पाएंगे इसकी भी कोई गारंटी नहीं। मतलब अगर आप यूट्यूब देख रहे हैं तो शायद वो काम आप परफेक्ट ढंग से कर सकें, और अगर आप यूट्यूब देख रहे हो शायद वो काम आप उतने परफेक्ट ढंग से ना करते। तो दोनों सिमिलरिटीज होती हैं। जहाँ तक मेरी बातों को आप समझ रहे होंगे। यूट्यूब पे वीडियो लोग क्यों देखते हैं? पहला जानने के लिए, दूसरा अगर कुछ उनको काम करना होता है। अब इस समय लोगों के पास कम भी पैसे रहते हैं, खासकर हमारे कम एज में जो लोग रहते हैं, बीस से अठारह, पंद्रह साल, इवन बाईस तेईस साल लोगों के पास, जिनके पास थोड़ा सा कम पैसे रहते हैं, क्योंकि ये गाड़ियाँ बड़ी होती हैं, चाहे वो छोटी ही गाड़ियाँ, उन कोशिश ये करते हैं कि हम क्यों मैकेनिक को पैसा दें, थोड़ी सी हम मेहनत लगा देंगे तो हमें कुछ नॉलेज भी हो जाएगा और साथ में हम वो काम कर भी लेंगे तो हमारा थोड़ा सा पैसा भी बच जाएगा। यहीं पे उनसे गलती हो जाती है। अगर आपको पहली बात मैंने बताया ना कॉन्फिडेंस का, अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि उसको मैं खोल लूँगा ना, तो कॉन्फिडेंस के बीच में ईगो नहीं होना चाहिए। ओवर कॉन्फिडेंस और कॉन्फिडेंस में बाल के बराबर भी जगह नहीं होती, स्थान नहीं होता, गैप नहीं होता। बाल बराबर मतलब समझ रहे हैं, ये जो बाल अपन तोड़ के अगर दो चीज़ों के बीच में रखें ना, उतना प्लेस। ओवर कॉन्फिडेंस तो कभी मत होइएगा, हमेशा गाड़ी खोलते वक्त डरते रहिएगा। और अगर आप डर रहे हैं, आपको गाड़ी नहीं खोलना है, आप किसी क्रिएटर का वीडियो देख रहे हैं ना, तो जरूर देखिए। जो नहीं करता है ना उसको तो मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा कि वो वीडियो जरूर देखे, इसलिए क्योंकि वो जाएगा मैकेनिक के पास। मैकेनिक के पास देखिए बहुत सारे काम रहते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी ही एक गाड़ी है। अगर एक गाड़ी भी होगी तो शायद उनके लड़के हैं या कुछ जो छोटे-छोटे बच्चे काम करते रहते हैं या फिर कोई सीख रहा है, वो प्रॉपर ढंग से शायद वो काम ना कर रहा। तो आप अगर ये वीडियो देखें ना तो आप समझ जाओगे, अरे वो लॉक सही ढंग से निकालना, उसको ऐसे नहीं निकालते, उसको ऐसे निकालते, थोड़ा सा ध्यान रखना। उसमें मैंने देखा था ये आपने नट अच्छे से नहीं कसा, इसको नट से अच्छे से कस दीजिए। आप ध्यान देंगे ना, बहुत सारे लोगों की शिकायत आती है कि जब वो आफ्टर मार्केट कुछ ना कुछ लगवाते हैं या कुछ ना कुछ करवाते हैं ना, तो उनमें आवाज़ आने लगती है। तो जो काम करवाना चाहता है लेकिन खुद नहीं करना चाहता, उसको तो हंड्रेड परसेंट रिकमेंड है कि उसको वीडियो हर चीज़ की देखनी ही देखनी चाहिए कि कहीं पे कोई चीज़ मिस तो नहीं हो रही है। फिर आप सर पकड़ लोगे कि अरे यार मिस हो गई। और जो वो करता है ना उसको तो पता चल जाएगा कि भाई साहब इसने ये गड़बड़ किया। अगर वो करता है ना तो अगर कुछ मिस भी हो गया ना तो वो खुद कर लेगा। जैसे मेरे साथ यही है। और अगर आप सच में बता रहा हूँ, अगर आप कमांड अपने हाथ में लिए हैं थोड़ा सा मैकेनिक से, ऐसा नहीं है कि फुल ले लीजिए कि मैं मैकेनिक आपसे फ्रस्ट्रेटेड हो जाए, थोड़ा सा भी अगर आपसे उससे कमांड लिए हैं ना तो वो बंदा फिर सही ढंग से काम करेगा, उसको इतनी जल्दबाजी नहीं रहेगी। वो फिर थोड़ा सा अपना ये रहेगा क्योंकि उनका भी ईगो सामने आ जाएगा कि मेरे को फिर ये गाड़ी अच्छे से ही देनी है, नहीं तो कल को ये कहेंगे कि नहीं ये ख़राब है, क्योंकि इनको तो ये चीज़ मालूम है। और गाड़ी खोलते वक्त आपको एक चीज़ का हम थोड़ी सी और चीज़ें ध्यान दें, प्लास्टिक की चीज़ों से ज़बरदस्ती मत कीजिए। लोहे के नट बोल्ट हैं उनको अगर आपके पास टॉर्क रिंच नहीं है, मतलब अगर आपके पास नॉर्मल आपको एक्सपीरियंस नहीं है ना कसने का, तो थोड़ा सा आप उसको कड़ा करते जाइए। जब आप उसको कड़ा करेंगे ना तो एक सिचुएशन ऐसे ही आएगी कि वो स्प्रिंग की तरह, हल्का सा स्प्रिंग की तरह आप ऊपर करेंगे तो ऐसे ऐसे झटका देगा। तो आप देखते होंगे मैकेनिक ऐसे कसते समय ना ऐसे ऐसे हिलाते हैं उसको, तो वो थोड़ा सा एक्सपीरियंस के बाद आएगा। पर अगर आपको नहीं पता है तो आप ये समझ जाइए कि लगभग थोड़ा सा जब वो स्प्रिंग की तरह आपका नट वो काम करने लगे जब आप कस रहे हैं, तो अब तक आप उसको टाइट करें। प्लास्टिक की चीज़ों को ओवर टाइट ना करें, इतना टाइट हो कि वो खुले नहीं, नहीं और इतना कम टाइट हो कि आ, कम से कम उसके अंदर जो कंपोनेंट लगे हैं वो कम से कम वो सेफ हो। अभी मैंने कुछ टॉर्क रिंच की बात की, आप सोचोगे कि यहाँ नट कसते नहीं बनता, ये टॉर्क रिंच की क्या बात कर रहे हैं। टॉर्क रिंच अलग चीज़ होती है, बता दूँ उसमें एक फंक्शन रहता है कि किसी नट को मान लीजिए आपको पचास न्यूटन मीटर के फोर्स से आपको लगाना है, मतलब कसना है उसको। तो आप जब कसते हैं ना तो उसमें सिस्टम लगा रहता है, स्प्रिंग लगी रहती है, बहुत सारी थोड़ी बहुत चीज़ें रहती हैं, वो मत जाइए। तो जब आप उसको करेंगे ना तो जब जैसे ही 50 आ जाएगा ना तो वो कट कट की आवाज़ करने लगेगा, मतलब आपका वो नट 50 न्यूटन मीटर फिक्स लग चुका है, वो ठीक हो जाएगा। हमारे लोगों के साथ समस्या क्या होती है कि जब हम शुरुआत में होते हैं ना तो हम किसी भी नट को इतना कसते हैं कि अरे यार वो बिल्कुल अब कभी खुलना ही नहीं चाहिए, ऐसा भी ना करिए, नट टूटते हैं। और सबसे बड़ी बात, आप किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देख रहे हैं, किसी की भी देख रहे हैं, आप हमेशा जान जाइए, आपसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो बंदा परफेक्ट नहीं है, उसने भी कुछ ना कुछ गलती की होगी, कुछ ना कुछ अपना नुकसान किया ही किया होगा। ऐसा कोई यूट्यूबर नहीं होगा मेरे ख्याल से कि उसने कभी भी ज़िंदगी में कोई ना कोई नुकसान न किया हो। यही नुकसान उसको सबसे अच्छी सीख देता है। मैकेनिक से जब आपको काम कराना है, अगर आपको काम करना ही है आपकी गाड़ी में, तो जैसे कुछ चीज़ें करना है कि भाई ऑयल चेंज करना है या फिर कुछ ग्रीसिंग व्रीसिंग करनी है या कुछ भी करना है ना, अगर आप वीडियोस देखने के बाद आपको ये लग रहा है कि नहीं यार मेरे को समझ में नहीं आया, कोई परेशानी नहीं है, मिस्त्री या मैकेनिक के पास जाइए, उसके पास खड़े रहिए और जब तक वो काम करे और कैसे वो काम कर रहा है उसको देखिए, फिर नेक्स्ट टाइम आप ट्राई कीजिए। और आप जब ट्राई कीजिएगा तो प्लीज़ उसको बीच बीच में उसका क्या बोला जा सकता है, उसको फीडबैक ज़रूर लीजिएगा कि वो मेरी चीज़ प्रॉपर है कि नहीं है, कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही है, तो उस चीज़ों को ज़रूर देखिए। कोई भी इंसान यहाँ कोई भी जो हो वो किसी न किसी से सीखा होता है, फिर वो काम करता है। बहुत ही कम लोग होते हैं कि खुद का इन्वेंशन कर लेते हैं, बहुत कम। तो अगर आप कहीं पे भी कोई से भी वीडियो देख रहे होंगे ना तो उस पर ज़रूर देखिएगा कि क्योंकि हर सारी वीडियो लगभग आपको सिमिलर ही दिखेंगी, क्योंकि जो पॉजिटिव है वो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल ही है, चाहे उसको कुछ भी कह दे, तो आपको सेम ही, पर उसको बहुत बड़ा ज्ञानी या सब कुछ समझने वाली बात नहीं, उसको आप समझिए, उस कंटेंट को एब्जॉर्ब कीजिए। और हर बंदा कहीं ना कहीं से सीखता है, जैसे आप मुझसे सीखते हैं, मैं कहीं ना कहीं से उसे या तो देखता हूँ या तो कहीं ना कहीं से रिसर्च करता हूँ। रिसर्च का मतलब यही है कि पूरी हर, हर चीज़ों को देखता हूँ, समझता हूँ, फिर उसको आके अपनी गाड़ी में करता हूँ। तो आप भी यही करिए, जहाँ पे मैकेनिक की ज़रूरत हो बेझिझक पैसा छोड़िए, मैकेनिक को दिखाइए, मैकेनिक से काम करवाइए। जो आपको नहीं समझ में आया, जो आपको परफेक्ट समझ में आ रहा है वो आप करिए। ओवर कॉन्फिडेंस और ईगो दिमाग में बिना लिए हुए गाड़ी का काम करिएगा, इतना ध्यान रखिए। ओवर कॉन्फिडेंस, ईगो, ये सब आपकी गाड़ी को बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। और सबसे मेन बात, नई गाड़ी 10-11 लाख की आती है, मतलब 4 लाख से तो स्टार्ट ही होती है, और 4 लाख कमाने में जान चली जाती है सर।
अब चलिए 4 लाख आप कमा भी लेंगे, पर जब वो नुकसान होता है ना, जो यहाँ पे चुभता है ना, उसकी रिकवरी नहीं है, रिकवरी है ही नहीं। तो थोड़ा सा भले रुक जाए। जैसे मैंने ये वीडियो डाल दी थी अपनी पावर विंडो की, हमारी गाड़ी में नहीं है पावर विंडो की बोलेरो में, तो मैंने फर्स्ट वीडियो बनाई थी, उसके लिए मैंने 5 महीने इंतज़ार किया, चाहता तो मैं तुरंत ही करवा दूँ। तो अगर आपने एक बार खोल दिया, आप खुश हो गए कि अरे मैं अब ये भी करवा लूँ वो भी करवा लूँ, ये नहीं, नहीं, आराम कीजिए, सब्र रखिए, धीरे धीरे काम कीजिए, बजट को बिगड़ने मत दीजिए, धीरे धीरे काम करेंगे आप उसको और समझेंगे। गाड़ी को टाइम दीजिए, समझने को, समझिए उसको बात को, तब वो आपके लिए बेहतर होगा। थोड़ा बहुत अगर आपका नुकसान हो ना, हमेशा अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो छोटी चीज़ों से स्टार्ट कीजिए। छोटे मोटे बल्ब लगाना हो गया, छोटे मोटे कनेक्शन करना हो गया। अगर आपको बहुत डर लग रहा है कनेक्शन के लिए तो आप बैटरी टर्मिनल्स को ज़रूर निकाल दें। सबसे अच्छा है कि आप टू व्हीलर पे पहले थोड़ा सा हाथ साफ कीजिए फिर। और रहा उस क्वेश्चन का सवाल जवाब, तो हाँ, अगर आपको लगता है कि मेरे को गाड़ी नहीं खुलवाना है, मेरे को नहीं करवाना है, तो प्लीज़ इस पर मत जाइए कि मेरे को ये खोलना है, मेरे को वो खोलना है। नहीं, आपको ये चीज़ें नहीं करना। आप देखिए भविष्य में आपको ज़रूरत होगी तो आप ज़रूर करवा लीजिएगा, क्योंकि फंक्शन ठीक है, अच्छी बात है आपके लिए, ठीक है। हम लोग वीडियो इसलिए बनाते हैं कि ठीक है आपको ज़रूरत नहीं होगी तो शायद किसी को और ज़रूरत होगी। बात ये है, आपको नहीं लगाना है कोई बात नहीं, मत लगवाइए, कोई ज़रूरत नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं, तो क्या मैं लगाता हूँ, क्या आप लगाते हो? नहीं लगाते, पर किसी और को लगाना होगा तो वो उस हिसाब से बनाते हैं। शायद मैं बहुत सारी चीज़ें छोड़ दिया हूँ। तो इस गाड़ी को जितना आप सेफ रखेंगे, जितना कम खोलेंगे उतना अच्छा। और गाड़ी को नहीं खोलेंगे वो थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, सच में मैं बताऊँ। मेरे दोस्त की गाड़ी है, 2011 मॉडल की है, बोलेरो ही है। अभी मैंने उसका हेडलाइट कहाँ साफ करने की कोशिश की थी, तो उसमें सब कुछ डाल दिया, वो इतना जाम था ना कि नट उसके खुलने ही बंद हो गए। मैंने कहा यार इसको छोड़ो, नहीं तो ये टूट ना जाए कहीं, टूट जाएगा तो फिर नुकसान ही हो जाएगा, फिर उसको ड्रिल कराओ अलग से, और बहुत सारी दिक्कतें आ जाती। तो थोड़ा बहुत बीच में देखते रहिए गाड़ी में कहीं पे रस्टिंग तो नहीं आ रही कुछ भी, और गाड़ी का ध्यान रखिए। वीडियोस बनती हैं तो उसको ज़रूर देखिए, और जो वीडियो पसंद आए ना उसको लाइक ज़रूर कीजिए। कुछ लोग सब्सक्राइब नहीं करते, अगर आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बाद में नहीं देखना। जिस दिन मन ऊब जाए कि नहीं देखना है इसको, उस दिन आप सीधे अनसब्सक्राइब कर दीजिए, वो बढ़िया है, वो बाद में फिर वो बुरा नहीं लगेगा। पर आप देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो ऐसी बात नहीं है कि मैं नहीं करता हूँ, मैं भी करता हूँ। पर जिस दिन से मैंने ये यूट्यूब चैनल खोला है ना, उस दिन से तो अगर मैंने मैं जिसको देखता हूँ ना उसको ज़रूर सब्सक्राइब करता हूँ, नहीं जिसको नहीं देखता हाँ जी नहीं करता। और एक चीज़ और, अगर आपको पसंद आई है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। कुछ लोग को पसंद आती है तो लाइक करते हैं, कमेंट नहीं करते हैं। कुछ लोगों को वीडियो देखा ही नहीं है, उन्होंने लाइक भी कर दिया है और कमेंट भी कर दिया है। तो ऐसा मत कीजिए, जब पूरा वीडियो देखिए। हमारे लिए सबसे अच्छा तोहफा आपका यही है कि आप उस वीडियो को पूरा देखें। तो आप मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो यहीं तक बहुत लंबी वीडियो हो गई, शायद मैं इसको बहुत सारा एडिट करूँगा, बहुत सारा एडिट करूँगा, जानबूझ के एडिट करूँगा, क्योंकि आप लोग बड़े वीडियो देखते हैं। यहीं पर मजबूरी हो जाती है यूट्यूबर मैकेनिक सबकी, बहुत ज़्यादा बड़ी मजबूरी हो जाती है कि उनको वीडियो एडिट करके डालना पड़ता है। नहीं तो कसम से अगर रॉ वीडियो हो ना, जैसे एजुकेशन चैनल के होते हैं ना, आपको कभी कहीं जाना ही नहीं पड़ेगा, सब हो जाएगा, पर देख देख नहीं पाते। ये ऑनेस्टी से मैं आपसे बता रहा हूँ, कुछ लोग अफेंड हो जाएंगे, नहीं ऐसा बात नहीं है, हम तो पूरा देखते हैं, हमको तो चाहे डेढ़ घंटे की होगी तो भी हम देखते हैं। सबके लिए नहीं है, कुछ लोगों के लिए। भाई सौ में से अगर एक, दो सौ में से दो, पाँच सौ में से पाँच लोग अगर पूरी वीडियो देख भी रहे हैं ना, तो फिर मेहनत नहीं निकल पाती। तो इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा, नहीं ज़रूरत है बिल्कुल मत करवाइए। तो इसी बात पे अगर आपने लाइक किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद, सब्सक्राइब किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बोलेरो से रिलेटेड वीडियो लाता हूँ, आज वही मेरे दिमाग में चल रहा था, मैंने कहा आपको बता दूँ। मैं Sudhakar Dwivedi आपका वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।